हाय फ्रेंड, मैं अंकित अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ, ये महिंद्रा का चार पचहत्तर डिया है, sarpanch model. इसका जो है रियर व्हील से आयल लीकेज कर रहा था, लीकेजिंग की प्रॉब्लम थी, इसको मैंने ओवरहॉल किया था। और जिसका कि दोनों हाउसिंग का, एक्सल का दोनों हाउसिंग का वायरिंग चेंज करेंगे और seel चेंज करेंगे। और seel पॉइंट भी मैंने बनवा के मंगा लिया है एक्सल का। अगर आप लोग मेरी चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे के बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द ही मिलेगा। ये इसका rear xl का seel है, जो कि rear xl में दो seel लगता है वन साइड में। और ये Bering है एन यू पी दो सौ बारह, ये अंदर वाला Bering है जहाँ पे सुपर पिनियन चलता है। और ये Bering, ये Bering तीन पार्ट में रहता है। ये फुल Bering है, असेंबल Bering. इसको हम अभी पार्ट बाय पार्ट करते हैं, फिर फिक्स करेंगे इसको हाउसिंग में। एक वाइसर रहता है और ये कॉर्न रहता है और ये Bering है। ये तीन पार्ट में बंटता है। ये Bering यहाँ पे लगता है हाउसिंग के अंदर में। इसको फिक्स करते हैं पहले। ये Bering एन यू पी दो सौ बारह है, ये इसका Bering नंबर एन यू पी दो सौ बारह है। और इसके बदले हम बासठ बारह का भी Bering लगा सकते हैं, लेकिन एन यू पी दो सौ बारह का इसका लोड क्षमता ज़्यादा रहता है। और इस तरह का इसका सर्किलिप आता है, इनर सर्किलिप, इसका भी हम पहले फिक्स कर लेते हैं। इसको मैंने फिक्स करके सिलिकॉन ट्यूब लगा के हाउसिंग को मैंने टाइट कर दिया है। और यहाँ पे लगता है बासठ तेरह का Bering, जो कि एक्सल में इसको हम फिक्स करेंगे। ये भी महिंद्रा का जेन्युइन है, इसका Bering नंबर है बासठ तेरह। और ये seel प्लेट है, seel प्लेट में मैंने seel को फिक्स कर दिया, दो seel लगता है। थोड़ा सा ल्यूब्रिकेंट करने के बाद एक्सल को मैंने अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद इसमें फिट कर रहे हैं। इसको मैंने फिट कर दिया है, seel को अपनी जगह पे बिठा दिया है। ये seel पॉइंट और Bering पॉइंट मैंने न्यू बनवाया है लेथ से। ये बासठ तेरह का Bering है, बॉल Bering है। इसको हम अपनी जगह पर बिठा देते हैं। ये मैंने फिक्स कर दिया Bering को भी, और सिलिकॉन ट्यूब लगा के इसका पैकिंग लगा दी है, seel प्लेट का पैकिंग। ये इसका रिसीव है। इसको फिक्स करने के बाद यहाँ पे एक Bering से पहले डिस्टेंसर लगता है।
इसको अभी फिक्स कर लेते हैं। इसको लगा दिया है मैंने। इसके बाद वायरिंग का जो कौन आता था इसमें लगाएँगे हम, ये इस टाइप से लगेगा। और इसको लगाने के बाद एक्सल को इसमें फिट करेंगे। इसके बाद ये जो एक वाइसर है इस प्रकार से लगेगा, इसके बीच में वायरिंग रहेगा। इसको मैंने घुसा दिया है अंदर। इसके बाद वाइसर लगा के यह सुपर पिनियन को मैंने डाल दिया है। डालने के बाद इसका जो है ये चौदह नंबर का बोल्ट है सील प्लेट का, उसको मैंने लगा दिया है। और ये सुपर पिनियन का बोल्ट है, वाशर है, इसको हम लगा के फुल टाइट मार के ये पत्ती को लॉक कर देंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। ये अट्ठाईस नंबर का बोल्ट है और इसमें एक लॉक रहता है डबल के तरह, जो एक्सल में फंस जाता है। ये डबल है। ये डबल को लगाने के बाद इसको हम फिक्स करते हैं पहले। ये फिक्स हो चुका है, इसको मैंने लॉक कर दिया है इसको, ये बोल्ट को चेकनट करके। अब इसका मोड गार्ड उड गार्ड टोटल चीज़ फिट करेंगे। इसकी, इसका जो ब्रेक खोले थे, इसका ओ आई बी ब्रेक है, ऑयल ब्रेक। ये ब्रेक को जब नहीं खोलते हैं तो इसका एक्सल हाउसिंग नहीं बाहर निकलता है। ये इसका प्लेट है, ये इस टाइप से लगता है। इसको ब्रेक असेंबल करने के बाद ब्रेक में ही इसको टाइट कर देंगे। एक बारह नंबर का बोल्ट आता है, ये प्लेट फिक्स हो जाएगा। इसके बाद इसको हम सेट कर देंगे। ब्रेक को मैंने असेंबल कर दिया है और इस पर प्लेट डालेंगे हम इस टाइप से। ये प्लेट को अपनी जगह पे बिठा दिए हैं। इसमें बोल्ट रख देंगे, सेंटर में रहेगा और एक बारह नंबर का बोल्ट लगता है, इसको हम टाइट कर देंगे। यहाँ पे बारह नंबर का बोल्ट को मैंने फिक्स कर दिया है। इसके बाद प्लेट उलेट लगाने के बाद टोटल चीज़ कंप्लीट कर दिया है। इसका व्हील व्हील को मैंने फिक्स कर दिया है और टोटल चीज़ का फिक्स कर दी है मैंने, हाइड्रोलिक वाइड्रोलिक टोटल पाइप ये कंप्लीट हो चुका है।